नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का फिर से स्वागत है Technology Keeda चैनल के अंदर। और आज मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि अगर आप लोग Master Detail Page में, जैसा कि हम लोगों ने लास्ट वीडियो ट्यूटोरियल देखा ही था Master Detail Page का, आ, उसमें जब सबसे पहले हम लोग कोई भी पेज रन करते हैं तो वो एम्प्टी पेज जो है वो शो होता है। जैसे कि अभी आप लोगों को मैं शो कर देता हूँ। Master Detail Page जो है आ, ये है आप लोगों के पास master detail page one dot XAML file, जो कि यहाँ पर आप लोगों के पास ओपन है। और लास्ट वीडियो ट्यूटोरियल में, इससे पहले वाले वीडियो ट्यूटोरियल में हम लोगों ने बताया ही था, दो बटन हमारे पास हैं। और सबसे पहले अगर हम लोग Master Detail Page को रन करते हैं तो सबसे पहले ये डिटेल की जगह जो है आप लोगों का ये पेज रन होता है जिस पर लिखा होता है डिटेल पेज एम्प्टी। ये पेज जो है आप लोगों का ओपन होता है, इस पर भी आप लोग कुछ भी डिज़ाइन कर सकते हैं। ये आप लोगों के लिए First Page कहलाता है Master Detail Page के अंदर। तो मैं चाहता हूं कि हम लोग जो है सबसे पहले पेज जो भी हमारे मेन्यूज़ हैं उसके अकॉर्डिंग रन हो। जैसे कि पेज वन जो है वो हमारा डिफ़ॉल्ट पेज जो है वो असाइंड हो, ठीक है। तो जैसे कि मैं अभी रन आप लोगों को करके दिखा देता हूं कि डिटेल पेज एम्प्टी जो है ये ही हमारा जो है वो First Page होगा, ठीक है, जिस पर लिखा हुआ है डिटेल पेज एम्प्टी। अभी रन हो जाता है प्रोजेक्ट दोबारा से, और ये देखिए लोड हो रहा है हमारा Master Detail Page. और इसमें मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि First Page जो है Master Detail Page के अंदर भी First Page जो है आप लोग कै, कैसा दिखाना चाहते हैं। देखिए ये डिटेल पेज एम्प्टी जो है वो यहाँ ये वाला रन हो रहा है, जबकि हम लोगों को करना है पेज वन को सबसे पहले। तो आप लोग क्या करेंगे, master detail page one dot XAML dot C S file में आएंगे और आप लोग सबसे ऊपर ही ऊपर आप लोग जब कंस्ट्रक्टर होगा इसके अंदर आप लोग जो है डिटेल को इनिशियलाइज कर सकते हैं। यहाँ पर detail equals to new navigation page, और यहाँ पर आप लोग न्यू पेज वन को इनिशियलाइज कर दीजिए। आप लोगों का वो जो पेज है वो रन होने की बजाय जो है आप लोगों का वो रन, ये जो Master Detail Page है ये रन हो जाएगा, क्योंकि हम लोगों ने डिटेल पेज जो है वो एक्चुअली में ये तो डिज़ाइन पेज है और ये जैसे ही ये रन होगा तो डिटेल पेज ये वाला आप लोगों को शो होने लग जाएगा। तो हम लोग फिर से इसको लोड करते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं कि पेज वन जो है वो डिटेल पेज की जगह डिफ़ॉल्ट में रन हो जाएगा आप लोगों का। तो ये Master Detail Page के बारे में पूरी जानकारी जो है आ, हम लोग बात करते रहेंगे, आगे भी वीडियोस जो है वो बनाते रहेंगे, ताकि ये देखिए welcome to Xamarin.Forms, ये हमारा First Page है पेज वन डॉट ज़ैमल, और जैसे ही हम लोग इसको क्लिक करते हैं तो ये Master Detail Page जो है वो एग्जैक्टली आप लोगों का बन चुका है। I think आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिल सके। बहुत सारे ट्यूटोरियल्स हैं, बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं, अभी तो मशीन लर्निंग करना भी बाकी है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन भी दबाएंगे और इस वीडियो को शेयर करेंगे, लाइक करेंगे। धन्यवाद।